हेलो फ्रेंड्स, आप सबका स्वागत है आज की इस वीडियो में। तो आज मैं आपको प्रिंटेड प्लाजो का सबसे खूबसूरत डिज़ाइन दिखाऊंगी जो आजकल काफ़ी ट्रेंडी है, जिसे हम प्लेन Fabric और लेस के साथ रेडी करेंगे। तो आपका ज़्यादा टाइम ना लेते हुए हम अपने इस डिज़ाइन को बनाना शुरू करते हैं। तो ये मेरी प्रिंटेड palazzo pant है और ये मैंने इसके साथ का मैचिंग प्लेन Fabric लिया है। ये Fabric लगभग मैंने साढ़े चार इंच चौड़ा लिया है, ये देखिए, और लंबाई में ये उतना ही है जितनी हमारी palazzo pant की मोहरी है। और इस Fabric की उल्टी साइड पे ऐसे मैंने पेपर पेस्टिंग भी लगा ली है। अब हम इस Fabric के ऊपर ना लेस को स्टिच करेंगे। तो मैं इस पे ये नेट वाली लेस यूज़ कर रही हूँ, आप अपने अकॉर्डिंग कोई भी लेस इस पर स्टिच कर सकते हो। तो लेस को ना हमने Fabric के ऊपर इस तरीके से रखना है और यहाँ पे आधे इंच का मार्जिन लेते हुए सीधी सीधी सिलाई लगा लेनी है। तो ऐसे हमने एक साइड पे ये वाली लेस को ऐसे स्टिच कर लिया है। अब हमने यही वाली लेस को ना इस साइड पे भी ऐसे रखते हुए यहाँ पे भी स्टिच कर लेना है। तो ऐसे हमने दोनों साइड पे ना ये वाली लेस को ऐसे स्टिच कर लिया है और देखिए कितना खूबसूरत पैटर्न हमारा ये लग रहा है। अब हम इस पैटर्न को अपनी palazzo pant के ऊपर रख के स्टिच करेंगे। तो पैंट को ऐसे सीधा करके रखेंगे और ये वाले पैटर्न को ना इसके ऊपर ऐसे उल्टा करके रखेंगे। दोनों को बिल्कुल बराबर रखेंगे और यहाँ पे ठीक उसी सिलाई के ऊपर सिलाई लगाएंगे जिससे हमने लेस को स्टिच किया है। तो ऐसे हमने यहाँ पे सिलाई लगा ली है। अब हम इस पैटर्न को ऐसे नीचे की तरफ कर देंगे और यहाँ पे ना एक किनारे की सिलाई लगा लेंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, हमने इस पैटर्न को ना ऐसे अपनी palazzo pant के साथ स्टिच कर लिया है। अब हम इसे नीचे से फोल्ड कर लेते हैं। तो इसे नीचे से फोल्ड करने के लिए ना मैंने अपनी सेम palazzo pant वाला ही Fabric कट किया है प्रिंटेड। ये Fabric लगभग मैंने छः इंच चौड़ा लिया है और लंबाई में ये उतना ही है जितनी हमारी palazzo pant की मोहरी है। अब हम इस Fabric को ऐसे सीधा करके रखेंगे और पैंट को भी इसके ऊपर ना हम ऐसे सीधा करके ही रखेंगे। दोनों को बिल्कुल बराबर रखेंगे और यहाँ पे ठीक उसी सिलाई के ऊपर सिलाई लगाएंगे जिससे हमने लेस स्टिच की है। तो ये वाली सिलाई हमने ऐसे लगा ली है। अब हम इस Fabric को ना ऐसे आगे की तरफ लेके आएंगे इस तरीके से और यहाँ से ना आगे से इसे आधा इंच ऐसे अंदर की तरफ फोल्ड करेंगे और फिर इसके ऊपर ना ऐसे फोल्ड करके रखेंगे अपनी लेस के ऊपर और यहाँ पे किनारे की सिलाई लगा लेंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, हमने यहाँ पे ऐसे किनारे की सिलाई भी लगा ली है और देखिए कितना खूबसूरत हमारा ये palazzo pant का डिज़ाइन बन के तैयार हुआ है और कितनी जल्दी भी बन गया है ये डिज़ाइन। तो अभी मैं आपको इस डिज़ाइन की लेंथ बता देती हूँ कि कितनी रेडी हुई है। इस डिज़ाइन की जो लेंथ है ना वो लगभग छः इंच के करीब रेडी हुई है। आपने अपनी जो पैंट की लेंथ है वो छः इंच कम कट करनी है। तो चलिए अब हम इसे फिटिंग की सिलाई लगा लेते हैं।
तो ये देखिए, इसे फिटिंग की सिलाई भी लग चुकी है और देखिए कितना खूबसूरत लग रहा है हमारा ये प्लाजो पैंट का डिज़ाइन। तो आप भी ये वाला डिज़ाइन अपनी प्लाजो पैंट पे ज़रूर ट्राई कीजिएगा, आपको भी बहुत ही खूबसूरत लगेगा। तो अभी मैं आपको इसको पहन के भी दिखाती हूँ। तो पहनने के बाद हमारा ये प्लाजो पैंट का डिज़ाइन कुछ ऐसे आ जाएगा। देखिए कितना अच्छा लग रहा है ना। तो अगर आपको मेरा ये डिज़ाइन और मेरी ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इसको लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। तो चलिए नेक्स्ट किसी और वीडियो के साथ मिलते हैं। Till then bye bye.